Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको ब्लाउज़ की लंबाई कितनी रखनी है, जैसे चेस्ट के हिसाब से या ब्लाउज़ की जैसे चेस्ट के हिसाब से ब्लाउज़ की लंबाई कितनी रखनी चाहिए, तो ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो को आप पूरा देख लो। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब देखिए, जब भी हम ब्लाउज़ की लंबाई नापते हैं तो ब्लाउज़ की लंबाई हम बैक साइड से नापते हैं, क्योंकि जब हम फ्रंट साइड से लंबाई नापेंगे तो यहाँ पे हमारा कटोरी का जो टक्स पॉइंट आता है, यहाँ पे हम इस तरह से खींचेंगे तो हमारे टक्स पॉइंट की वजह से हमारी फ्रंट साइड की लंबाई जो है वो ज़्यादा निकलेगी, तो इसीलिए हमारे ब्लाउज़ की लंबाई ज़्यादा निकलती है। लेकिन परफेक्ट लंबाई निकालने से हमें क्या करना पड़ता है, लंबाई हमेशा बैक साइड से नापनी पड़ती है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो शोल्डर जॉइंट हुए हैं यहाँ से यहाँ तक आपको पूरी लंबाई नापनी है। तो ब्लाउज़ को इस तरह से थोड़ा सा खींचना है ताकि आपकी पूरी लंबाई जो है वो परफेक्ट निकल जाए। ये देखिए, यहाँ पे हमारे ब्लाउज़ की लंबाई आती है साढ़े तेरह इंच। अब जब हमारे ब्लाउज़ की लंबाई साढ़े तेरह इंच आती है, नॉर्मल ब्लाउज़ होगा आपका, बिना अस्तर वाला ब्लाउज़ होगा तो आपको इसमें एक इंच मिलाना है, और अस्तर वाला ब्लाउज़ होगा तो आपको आधा इंच इसमें मिलाना है, क्योंकि यहाँ पे आपका ऊपर के साइड में क्वार्टर इंच चला जाता है सिलाई में और नीचे के साइड में क्वार्टर इंच चला जाता है, इसीलिए अस्तर के ब्लाउज़ में हमें आधा इंच ही एक्स्ट्रा लेना पड़ता है और नॉर्मल ब्लाउज़ में हमें एक इंच एक्स्ट्रा लेना पड़ता है। अब देखिए, यहाँ पे हमें क्या करना पड़ता है, जैसे ब्लाउज़ की लंबाई जो है, कम चेस्ट का नाप होगा अट्ठाईस तीस साढ़े तीस बत्तीस इंच हो तो यहाँ पे बारह साढ़े बारह तेरह या साढ़े तेरह यहाँ तक हमारी लंबाई आती है। जैसे चौदह साढ़े चौदह पंद्रह सोलह इंच तक हमारी ये लंबाई जो है वो निकल सकती है। लेकिन ऐसा नहीं होता है कि ब्लाउज़ की लंबाई हम सत्रह अठारह उन्नीस बीस इंच ऐसी लंबाई तो नहीं निकलती है। ज़्यादा से ज़्यादा हमारी ब्लाउज़ की लंबाई पंद्रह इंच तक रहती है। इसमें हमें एक इंच प्लस करना पड़ता है, यानी कि सोलह इंच आ जाती है, तो तैयार पंद्रह इंच हमारे ब्लाउज़ की लंबाई रहती है। जब आप इससे ज़्यादा लंबाई लेंगे, ब्लाउज़ की लंबाई इससे ज़्यादा लेंगे, तो यहाँ पे आपकी फ्रंट साइड की फिनिशिंग जो है वो पूरी ख़राब हो जाएगी, क्योंकि लंबाई ज़्यादा होने के कारण यहाँ पे आपका कटोरी का जो पार्ट होता है ये भी थोड़ा सा लंबा आता है। यहाँ पे आपकी सारी पूरी फिनिशिंग आगे के साइड में आपका ब्लाउज जो है वो ठीक से नहीं बैठता। इसीलिए आपको इसका ध्यान रखना है। जब भी आप चेस्ट का नाप लेते हो तो चेस्ट का नाप हम यहाँ से लेते हैं, हुक के साइड से हमें चेस्ट का नाप लेना पड़ता है। तो यहाँ पे हमारा चेस्ट का नाप पहले नापना है, उसके साथ साथ आपको क्या करना है, चेस्ट के हिसाब से आपको ब्लाउज़ की लंबाई कितनी रखनी है ये, ये आपको इसका ध्यान रखना है। अब देखिए, यहाँ पे आपको क्या करना है, कम लंबाई होगी तो आपको कम से कम बारह साढ़े बारह इंच आपको रखनी है। साढ़े बारह इंच आपकी तैयार लंबाई आएगी तो यहाँ पे आपको साढ़े तेरह इंच रखनी है। यहाँ पे आपको क्या करना है, साढ़े तेरह इंच रखनी है। नॉर्मल जो जनरली ब्लाउज़ की लंबाई होती है वो साढ़े तेरह चौदह इंच रहती है। इससे क्या हो जाता है, जैसे साढ़े तेरह चौदह इंच साढ़े चौदह इंच तक लंबाई रहती है तो ये ब्लाउज जो है, ब्लाउज़ की फिटिंग भी अच्छी आ जाती है, कटोरी का जो पार्ट होता है ये भी राउंड शेप का आ जाता है और यहाँ पे आपकी क्रॉस पट्टी भी अच्छी आ जाती है। लेकिन आप ज़्यादा लंबाई लेंगे ब्लाउज़ की, ऐसा लगता है कि यहाँ पे हमारा ब्लाउज़ अच्छा है फिर भी हमें लंबाई थोड़ी ज़्यादा चाहिए, ज़्यादा लंबाई होने के कारण क्या हो जाता है, बैक साइड में हमारी लंबाई तो अच्छी लगती है, लेकिन यहाँ पे फ्रंट साइड में जब हम ब्लाउज़ पहनते हैं तो ये जो क्रॉस पट्टी होती है आगे के साइड में यानी कि ऊपर के साइड में इस तरह से चली जाती है। इसकी फिटिंग जो है वो मतलब ब्लाउज जो है पहनने के बाद कंफर्टेबल नहीं लगता। तो इसीलिए आपको इसका ध्यान रखना है। कभी भी आपकी ब्लाउज़ की लंबाई लेनी हो, कम से कम ब्लाउज़ की लंबाई होगी तब भी साढ़े बारह इंच यानी कि साढ़े ग्यारह ग्यारह इंच होगी तो भी चल जाती है, लेकिन बहुत ही कम इसकी लंबाई आती है। लेकिन यहाँ पे आप नॉर्मल लंबाई जो है बारह, साढ़े बारह, तेरह, साढ़े तेरह या चौदह, साढ़े चौदह इंच तक आप ले सकते हैं। यहाँ से साढ़े ग्यारह से साढ़े चौदह इंच तक आप ले सकते हैं। जैसे भी जितना हमने साढ़े ग्यारह इंच लिया तो इसमें एक इंच प्लस करना है, साढ़े बारह, बारह इंच लिया तो भी इसमें एक इंच प्लस करना है, साढ़े तेरह या तेरह इंच लिया तो भी इसमें एक इंच प्लस करना है, या पंद्रह, साढ़े पंद्रह इंच लेंगे तो भी एक इंच प्लस करना है। इसीलिए इससे ज़्यादा लंबाई अच्छी नहीं लगती ब्लाउज़ की, यानी कि लेडीज़ की कितनी भी लंबाई हो लेकिन यहाँ साढ़े पंद्रह इंच तक, पंद्रह इंच तक लंबाई जो है वो ठीक लगती है, यानी कि आगे की फ्रंट की फिनिशिंग जो है वो भी अच्छी आ जाती है। इसका आपको ध्यान रखना है। अब देखिए यहाँ पे मैंने चेस्ट के हिसाब से मैंने आपको बताया है कि नॉर्मल लंबाई, जनरली लंबाई कितनी रहती है और कितनी रखनी चाहिए। तो इस तरीके से मैंने आपको ब्लाउज़ के बारे में या लंबाई के बारे में आपको इस वीडियो में बताया है। और आपको कौन कौन से वीडियो चाहिए आप कमेंट्स बॉक्स में मुझे बोल सकते हैं, तो मैं उसके ऊपर वीडियो बना के फिर से आपको सिखाऊंगी। अब इस वीडियो में आपको लंबाई के बारे में जानकारी दी है। ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.